आगे बढ़ते हैं। तो यदा वर्षा काले अपरा नद्याम जल प्लावनम जातम। देखिए, परसु का गांव कहां पर था? वो अपने गांव को तो छोड़कर आ गया, लेकिन अब वह आकर रहने कहां लगा? वह अपरा नदी के तट पर एक गांव जो था वहां वह निवास करने लगा था। तो नदी से वह क्या करता था? मत्स्य खींच कर अर्थात मछलियों का पकड़ने का कार्य वह करता था। तो इस तरह से बालिका बिलासा जो है वो भी आ, नदी आना जाना उसका लगे रहता था। तो यदा वर्षा काले, जब वर्षा काल में अपरा नद्याम, अपरा नदी में जल प्लावनम जातम, अर्थात वर्षा काल में, वर्षा काल में क्या होता है? वर्षा अधिक क्या होता है, अर्थात पानी बहुत अधिक गिरता है। पानी बहुत अधिक गिरने के कारण से जितने नाले हैं, नदी हैं, ये सभी जो है अपने उफान पर आ जाते हैं, या कहें कि उसमें बाढ़ आ जाती है। तो ऐसे ही अपरा नदी में वर्षा काल में बाढ़ आ जाती थी। तो जब वर्षा काले अपरा नद्याम जल प्लावनम जातम, जब वर्षा काल में अपरा नदी में बाढ़ आ जाती थी, तदा तब अव्यय पद है। बिलासा नौकया जनान संतारयति स्म, तब बिलासा जो है लोगों को, जनान मतलब लोगों को, जन मूल शब्द है, द्वितीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है लोगों को। नौकया, नौका मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग है, तो नौका से संतारयति स्म पार कराती थी, पार लगाती थी। जब अरपा नदी में वर्षा काल में बाढ़ आ जाती थी तब देखिए शिशु अवस्था से वो बाल बाल्यावस्था में आई, बाल्यावस्था से किशोरावस्था में आ गई और किशोर होने के कारण से और उसके बाद फिर और वह बड़ी हो गई। तो इस तरह से धीरे धीरे करके वह नाव चलाना भी सीख गई थी। तो जब वर्षा काल में अरपा नदी में बाढ़ आ जाता था तब की स्थिति में वह नाव से लोगों को इस पार से उस पार पहुंचाती थी। क्योंकि यह कहानी जो हम पढ़ रहे हैं आज से सौ साल से भी अधिक समय की यह यह प्रसंग है। तो उस समय नदियों में, नालों में जिस तरह से आजकल सेतु की व्यवस्था है, पुल बंधा हुआ है, वैसा पुल नहीं होता था। तो लोगों को वर्षा काल में नदी या नाले को पार करने में असुविधा होती थी। तो ऐसे समय में नदी किनारे कुछ लोग नाव के सहारे लोगों को इस पार से माने इस पार से उस पार पार कराते थे। तो ऐसे ही बिलासा भी वर्षा काल में अरपा नदी के इस पार से उस पार और उस पार से इस पार लोगों को पार कराने का कार्य करती थी। उसी को लिखते हैं, तदा बिलासा नौकया जनान संतारयति स्म, तब बिलासा लोगों को नौका से पार लगाती थी।
संतारयति, यहाँ पर ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का प्रयोग है, लेकिन यहाँ पर स्म प्रयोग हुआ है, इसलिए लंग लकार का यह अर्थात भूतकाल का यह अर्थ दे रहा है। संतारयति स्म पार लगाती थी। एवमेव यह अव्यय पद है और इसका तात्पर्य होता है इस प्रकार सा, सा मतलब वह, नौका चालने पी, नौका चाल, हाँ नौका चालने पी कह रहे हैं, यह जो संधि पद है, नौका चालने धन जो आपको अवग्रह दिख रहा है, जो एस जैसा दिखाई दे रहा है, अंग्रेजी का एस जो अक्षर होता है वैसा जो दिखाई दे रहा है, इसको संस्कृत में अवग्रह कहा जाता है। और यह अवग्रह का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि यह बताता है कि यहाँ पर अ है, वो छुपा हुआ है, यह बताने के लिए अवग्रह का चिन्ह लगाया जाता है। तो नौका चालने पी यह संधि पद है, संधि अलग करेंगे तो जो अ छुपा हुआ है वह प्रकट रूप में सामने आ जाएगा। तो नौका चालने धन अपि इति नौका चालने पी ऐसा हो जाएगा। तो ये कौन सा संधि होगा? यह होता है पूर्व रूप स्वर संधि। तो इस प्रकार से सा वह नौका चालन में भी, नाव चलाने में भी पारंगता जाता, पारंगत हो गई थी, अर्थात भली प्रकार से वह नाव चलाना सीख गई थी, इसलिए तो लोगों को नदी पार नाव से कराती थी। सा वह लोक नृत्य गीतयोः अपि सिद्धा आसीत। वह वहाँ स्थानीय जो लोकगीत होते थे या लोक नृत्य होते थे, आप भी जहाँ रहते हैं वहाँ लोकगीत, लोक नृत्य और लोकगीतों की परंपरा है ना, आप भी गाते होंगे, हाँ बिल्कुल सही। तो उसी तरह से बिलासा भी वहाँ के जो स्थानीय लोकगीत और लोक नृत्य थे इसमें वह सिद्ध हो गई थी, अर्थात पारंगत हो गई थी। अर्थात इन जब लोकगीत गाया जाता था वह भी उसमें शामिल होती थी, वह भी गाती थी। जब लोक नृत्य होता था वह भी लोक नृत्य करती थी। लोक नृत्य गीतयोः, यह जो पद है यह एक सामासिक पद है। इसको आप इसके समास को जैसे अलग करेंगे तो आप देखेंगे लोक नृत्यस्य गीतस्य तयोः च, ये इसका समास विग्रह होगा, द्वंद्व समास का प्रयोग हुआ है। तो वह लोक नृत्य और गीत में भी सिद्ध हो गई थी, अर्थात पारंगत हो गई थी, अर्थात इसको वह कुशलता पूर्वक रुचिपूर्वक करती थी। ग्रामस्य गांव के, सर्वेषु सभी, कार्यक्रमेषु कार्यक्रमों में, कार्यक्रमेषु कार्यक्रमों में, कार्यक्रम मूल शब्द है, षष्ठी यहाँ पर सप्तमी विभक्ति बहुवचन का प्रयोग हुआ है, तो का, इसका तात्पर्य होता है कार्यक्रमों में सा वह अग्रसरा आसीत, अग्रसर धन आसीत इति अग्रसरासीत, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो गांव के सभी कार्यक्रमों में वह अग्रसर थी, अर्थात गांव में जितने प्रकार के क्रियाकलाप होते थे उन सबों सभी में उनकी बराबर भागीदारी होती थी, रुचि पूर्वक रुचि लेकर वह उन सभी कार्यों में सम्मिलित होती थी। जैसे आप सम्मिलित होते हैं, गांव के दूसरे लोग सम्मिलित होते हैं, उसी तरह से चूंकि बिलासा भी उस गांव का अब अभिन्न अंग बन गई थी, उसका तो जन्म ही वहीं हुआ था, वो वहाँ रहती थी, तो वहाँ के रीति रिवाज परंपराएं जो हैं उनसे वह भली भांति परिचित थी और उन सब में उनकी बराबर भागीदारी होती थी। कालांतरे बिलासायाः विवाहः बंसी नाम्ना युवकेन सह अभवत्। बिलासा प्रतिदिनं चार तेंदु इति वन्यफलानि संग्रहणार्थं गच्छति स्म। तथा च बंसी महिषचारणाय वनं प्रति अगच्छत्। यदा सायंकाले बिलासा पत्या साकं गृहं प्रति न्यवर्तयत् तदा सहसा आखेटाय भ्रमतः राज्ञः कल्याणसायस्योपरि एकः व्याघ्रः आक्रमणं कृतवान्। तं विलोक्य बिलासा व्याघ्रं कुन्तेन प्रहार्य राज्ञः प्राणान् अरक्षयत्। अनया कल्याणसायः बिलासया प्रभावितो भूत्वा अपरं दिवसम् अपरा नद्याः द्वयोः तटयोः जागीर बिलासायै दत्तवान्। तथा च राजा रतनपुरं प्रत्यागतः। अनन्तरं तां खड्गेन अलंकृत्य महिला सेनापति इति पदे न्ययोजयत्। ये गद्यांश है और इस गद्यांश में जो कठिन पद आए हैं उन कठिन पदों को, अर्थात जो संधि युक्त पद हैं उन पदों को हम पहले देखते हैं और उनमें जो संधि प्रयुक्त हुए हैं उन संधियों को हम अलग करते हैं। तो पहला शब्द हम देख पा रहे हैं कालांतरे, कालधन अंतरे इति कालांतरे, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से आप शब्द देख पा रहे हैं संग्रहणार्थम, संग्रहण धन अर्थम इति संग्रहणार्थम, यहाँ भी दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से आप शब्द देख रहे हैं न्यवर्तयत, निधन अवर्तयत, यहाँ पर यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से आप एक शब्द देख रहे हैं न्ययोजयत, निधन अयोजयत, यहाँ भी यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से ये जो संधि युक्त पद हैं जो गद्यांश में प्रयुक्त हुए हैं, इनको हमने देखा। और अब आइए गद्यांश में प्रयुक्त विभिन्न शब्दों का अर्थ क्या है, उनका रूप क्या है, इनको हम देखते हैं। पहला शब्द लिखता है कालांतरे, समय व्यतीत होने पर या समय बीत जाने पर। बिलासा याह, बिलासा शब्द षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग है और इसका तात्पर्य होता है बिलासा का। विवाह, विवाह पुल्लिंग शब्द है, प्रथम विभक्ति एक वचन का ही रूप है। बंसी नामना, बंसी नामक युवकेन सह, युवक के साथ अभवत हुआ, अर्थात कालांतरे बिलासायाः विवाहः बंसी नामना युवकेन सह अभवत। इस वाक्य का अर्थ है समय बीतने पर बिलासा का विवाह बंसी नामक युवक के साथ हुआ। यहां आप देख रहे हैं सह जो लिखा है इसका अर्थ होता है साथ। सह योगे तृतीय भवति, सह के योग में तृतीय विभक्ति होती है, तो सह का योग हुआ है युवक शब्द के साथ, इसलिए युवक शब्द में तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। युवकेन, युवकाभ्याम, युवकैः, इस तरह से इसका रूप बनता है। युवकेन का तात्पर्य होता है युवक से, लेकिन यहां पर सह के साथ प्रयोग हुआ है तो बंसी नामक युवक से विवाह अभवत, विवाह हुआ, यह तात्पर्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिलासा प्रतिदिनम चार तेंदु इति वन्य फलानि संग्रहणार्थम गच्छति स्म। विवाह के पश्चात बिलासा प्रतिदिनम, प्रतिदिनम यह जो शब्द है यह कैसा है? यह सामासिक पद है। समास विग्रह करेंगे इसका रूप बनेगा दिनम दिनम प्रति, समास होगा अव्ययीभाव समास, और इसका तात्पर्य होता है प्रतिदिन अर्थात प्रत्येक दिन। तो बिलासा प्रतिदिनम चार तेंदु इति वन्य फलानि, वन में जो फल होते हैं जैसे चार तेंदु आदि आप जानते हैं ना, संभवतः आप में से बहुत से लोग ग्रहण इसका संग्रहण भी करते हैं, खाते भी हैं, अच्छा भी लगता है। तो तेंदु के फल आप देख भी पा रहे हैं, चार और तेंदु के फल जो वनों से मिलते हैं देखने में भी बड़े सुंदर लगते हैं, और इसको संग्रहण करते हुए लोग देखिए किस तरह से लोग संग्रहण कर रहे हैं। तो ये जो दृश्य है ऐसा ही दृश्य जहाँ बिलासा रहती थी वहाँ वह स्वयं इस दृश्य में शामिल हुआ करती थी। वह स्वयं चार तेंदु जैसे वन वनोपज कहते हैं, वन्य से प्राप्त होने वाले फल फूल कंद मूल आदि को संग्रहण करने के लिए जाती थी।
तो बिलासा प्रतिदिनम चार तेंदु इति वन्य फलानि संग्रहणार्थम गच्छति स्म। तो बिलासा जो है प्रतिदिन चार तेंदु आदि वनोपज को या वन से प्राप्त होने वाले फलों को संग्रहण के लिए, संग्रहणार्थम का तात्पर्य होता है संग्रहण के लिए। अर्थम का योग जो है चतुर्थी विभक्ति के अर्थ में होता है। जैसे पठन धन अर्थम इति पठनार्थम, पढ़ने के लिए। गमनार्थम, गमन धन अर्थम इति गमनार्थम, जाने के लिए। तो इसी तरह से यहाँ प्रयोग हुआ है संग्रहण धन अर्थम इति संग्रहणार्थम, संग्रहण के लिए। तो बिलासा प्रतिदिन चार तेंदु आदि वन्य फलों को संग्रहित करने के लिए, इकट्ठा करने के लिए गच्छति स्म, जाती थी। तथा च बंसी महिषचारणाय वनम प्रति अगच्छत। तो बिलासा जो है क्या जाती थी? वो वन जाती थी चा, ता, चार तेंदु जैसे फलों को एकत्रित करने के लिए। इसी तरह से उसका पति बंसी वह क्या करता था? महिष चारणाय, वह गाय बैलों को चराने के लिए, गाय बैल भैंस आदि को चराने के लिए वनम प्रति अगच्छत, वन की ओर जाता था। अर्थात वन में बिलासा जो है चार तेंदु जैसे फलों को एकत्रित करती थी और उसका पति बंसी मवेशियों को चराने के लिए जाता था। बंसी महिष चारणाय वनम प्रति अगच्छत, यह वाक्य है। इस वाक्य का कर्ता पद क्या है, इस वाक्य का क्रियापद क्या है, ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है। तो अस्मिन् वाक्ये कर्ता पदम अस्ति बंसी, अस्मिन् वाक्ये प्रयुक्त क्रियापदम अस्ति आगच्छत। अस्मिन् वाक्ये बंसी महिषचारणाय वनम प्रति अगच्छत, अस्मिन् वाक्ये प्रयुक्त अव्ययम चिनुत, अर्थात इस वाक्य में प्रयुक्त अव्यय पद को चुन कर लिखो। तब यहाँ हम देखते हैं यहाँ प्रति जो है यह अव्यय पद है, तो इसका हमको चयन करके लिखना है। तो उत्तर आप लिख सकते हैं बंसी महिषचारणाय वनम प्रति अगच्छत, अस्मिन् वाक्ये अव्यय पदम अस्ति प्रति। ये उत्तर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदा सायं काले बिलासा पत्या साकं गृहं प्रति न्यवर्तयत् तदा सहसा आखेटाय भ्रमतः राज्ञः कल्याणसायस्योपरि एकः व्याघ्रः आक्रमणं कृतवान्। वन की बात है, वन में बहुत से पशु पक्षी होते हैं, आप जानते हैं। देखिए किस तरह से पशु पक्षी आपको दिख रहे हैं। यहाँ हमको बाघ, भालू, हिरण, हाथी, घोड़े, जंगली भैंसें आदि जीव जंतु यहाँ वन में रहते हैं, आप देख भी पा रहे हैं। तो ऐसे उस वन में, जिस वन से बिलासा चार तेंदू इकट्ठा करने के लिए जाती थी और बंसी मवेशियों को चराने के लिए जाता था, वहाँ जो राजा लोग होते थे, राजकुमार लोग होते थे, ये लोग आखेट के लिए, शिकार के लिए भी जाते थे। वैसे ही यदा एक दिन सायं काले, जब शाम के समय, यदा यह अव्यय पद है और इसका अर्थ होता है जब, तो सायं काले शाम के समय, बिलासा पत्या साकम सह साकम सार्धम योगे तृतीय भवति, अर्थात सह के सह के योग में तृतीय होता है, साकम के योग में तृतीय होता है, सार्धम के योग में तृतीय विभक्ति होता है। ये सभी आप उपपद विभक्ति के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। तो यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है साकम, इसका अर्थ भी होता है साथ, और इसके योग में तृतीय विभक्ति का प्रयोग होता है, इसलिए यहाँ पर पति शब्द है, इसमें तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है पत्या। तो बिलासा पत्या, बिलासा जो है पति के साथ गृहम प्रति घर की ओर नियमवर्त्यत लौट रहा था। तदा तभी या तब, सहसा, सहसा या अचानक, यह अव्यय पद है। आखेटाय, आखेट मूल शब्द है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है आखेट के लिए, आखेट या शिकार के लिए। भ्रमतः घूमता हुआ, अर्थात शिकार करने के लिए वन में गया हुआ राजा जो है घूमता हुआ। राज्ञः राजा, कौन राजा? कल्याण सायस्योपरि, राज्ञः कल्याण सायः, तो राजा का नाम था कल्याण साय। तस्योपरि उसके ऊपर, अर्थात कल्याण सायस्योपरि राजा कल्याण साय के ऊपर एकः व्याघ्रः एक बाघ ने आक्रमणम कृतवान, आक्रमण कर दिया। जिस समय बिलासा अपने पति के साथ वन से लौट रही थी, उसी समय एक राजा जिसका नाम था कल्याण साय, वो वन में शिकार के लिए गया हुआ था। तो शिकार के लिए गया हुआ राजा शिकार के लिए भटक भटक रहा था, तभी एक बाघ ने उस पर आक्रमण कर दिया और इस दृश्य को बिलासा और उसके पति ने देख लिया। तम विलोक्य, उसको देखकर, बिलासा बिलासा ने व्याघ्रम, व्याघ्र को, बाघ को कुंतेन प्रहार्य, भाला से मारकर, कुंतेन, कुंत मतलब भाला, तो कुंतेन तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग है, तो भाला से प्रहार्य, प्रहार करके अर्थात मार करके, राज्ञः राजा के, प्राणान प्राणों की, अरक्षयत रक्षा की। तो जब बिलासा ने देखा, जब वो वन से वापस आ रही थी अपने पति के साथ, तो राजा शिकार के लिए गया हुआ था और तभी उस राजा के ऊपर बाघ ने आक्रमण कर दिया। इस दृश्य को देखकर बिलासा ने अपने पास रखे हुए भाला को उठाया और निशाना लगाकर उस बाघ पर दे मारा, प्रहार कर दिया। और इस तरह से उस बाघ के चंगुल से राजा को उन्होंने मुक्त कराया, छुड़ाया। इस प्रकार उस बाघ से राजा के प्राणों की रक्षा हुई। अनया इससे, किससे? राजों, राजा के प्राण की रक्षा होने से। कल्याण सायः राजा कल्याण साय बिलासया बिलासा के इस बहादुरी भरे कार्य से प्रभावितो भूत्वा प्रभावित होकर, भूत्वा भूधातु प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, इसका तात्पर्य होता है होकर, प्रभावितो भूत्वा प्रभावित होकर, अपरम दिवसम दूसरे दिन, अपरा नद्याः द्वयोः तटयोः, अपरा नद्याः, अपरा नदी का नाम है, नदी मूल शब्द है, नद्याः का मूल शब्द क्या है? नदी है। षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है नदी के, द्वयोः तटयोः दोनों तट के, यहां पर भी तटयोः जो शब्द लिखा है, तट मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति द्विवचन का यहां प्रयोग हुआ है। तटयोः अपरा नदी के दोनों तट के जागीर अर्थात अपने प्रभाव क्षेत्र जो था, राजा का जो अधिकार वाला जो क्षेत्र था, उन क्षेत्रों को बिलासा यही दत्तवान, बिलासा के लिए दे दिया, अर्थात बिलासा को दे दिया कि अब इसका स्वामित्व तुम्हारे पास रहेगा, इसके, इसकी रक्षा तुम करोगी और यहां से जो भी अर्जित होगा वो सब तुम्हारा होगा। इस तरह से ये नदी का दोनों तट का जो क्षेत्र है यह तुम्हारा होगा। ऐसा करके राजा ने बिलासा को वह क्षेत्र, कौन सा क्षेत्र? अपरा नदी के दोनों तट का क्षेत्र जो है दे दिया।
दत्तवान यह शब्द जो है इसमें दा धातु क्तवतु प्रत्यय का प्रयोग है, पुल्लिंग एक वचन का यह रूप है। बिलासा यही कहते हैं, तो बिलासा मूल शब्द है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है बिलासा के लिए। तथा च राजा रतनपुरम प्रत्यागतः, और इसके पश्चात राजा जो है रतनपुर वापस आ गया। प्रत्यागतः प्रतिधन आगतः इति प्रत्यागतः, यहां पर संधि हुआ है यण स्वर संधि। प्रतिधन आगतः, आगतः शब्द जो कहते हैं प्रत्यागतः यह शब्द में प्रति धन आ धन गम धन त पुल्लिंग एक वचन का यह रूप है। तो इस तरह से शब्दों को पहचानने के लिए भी आपको कहा जा सकता है। तो जैसा कि मैंने पूर्व में कहा था, प्रत्यागतः इस शब्द में एक से अधिक प्रत्ययों का प्रयोग हुआ है। प्रति उपसर्ग है, आ उपसर्ग है, गम धातु है, त प्रत्यय है और पुल्लिंग एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है वापस आ गया। अनंतरम उसके पश्चात ताम उसको खड्गेन अलंकृत्य तलवार से अलंकृत करके अर्थात उसको तलवार देते हुए महिला सेनापति इति पदे न्ययोजयत। इसके पश्चात जब राजा वापस आ गया तब राजा ने बिलासा को एक तलवार देते हुए महिला सेनापति के पद पर नियुक्त कर दिया। न्ययोजयत निधन अयोजयत अर्थात नियुक्त कर दिया। बिलासा साहसी थी, उन्होंने भाले के प्रहार से भाले का प्रहार किया किस पर? व्याघ्र पर, और इस तरह से उन्होंने राजा के प्राणों की रक्षा की। बदले में राजा ने बिलासा को कुछ समय पश्चात तलवार देकर सम्मानित किया और अपने राज्य में महिला सेनापति के पद पर नियुक्त कर दिया। अर्थात अब राज्य की रक्षा का भार बिलासा को दे दिया गया। बिलासा स्वप्रयत्नेन ग्रामस्य विकासः कृतवती। तस्याः वर्धमानं प्रभावं दृष्ट्वा प्रतिवेशिनः राज्यानि तस्याः क्षेत्रे आक्रमणं कृतवन्तः। तैः सह बिलासा साहसेन युद्धम् अकरोत्। सा राज्य रक्षा कुर्वती वीरगतिं प्राप्तवती। राज्ञः कल्याणसायेन मत्स्याखेटकानां निवासस्थलं बिलासायाः सम्मानार्थं बिलासापुरम् इति नाम्ना प्रथितम्। वर्तमाने इदं बिलासपुरं छत्तीसगढ़स्य न्यायधानी अस्ति।
यह जो अनुच्छेद आया, गद्यांश आया, इसमें जो शब्द प्रयोग तो हुए हैं उन शब्दों को आप देखें और इनका अर्थ समझने का प्रयास कीजिए। हाँ, इसमें जो संधि युक्त पद हैं उन संधियों को पहले अलग करते हैं। जैसे आप शब्द यहाँ देख पा रहे हैं, मत्स्याखेटका नाम, मत्स्य धन आखेटका नाम, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से आप देखते हैं सम्मानार्थम, सम्मान धन अर्थम इति सम्मानार्थम, यहाँ भी दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आइए गद्यांश में प्रयुक्त विभिन्न पदों के शब्दार्थ क्या हैं इनको देखते हैं। तो बिलासा अर्थ बिलासा हुआ, स्वप्रयत्नेन, स्व मतलब होता है अपना, अप्रयत्नेन मतलब प्रयत्न, अप्रयत्नेन प्रयत्न से, प्रयत्न शब्द मूल शब्द है, इसमें तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से इसका तात्पर्य हुआ अपने प्रयास से। ग्रामस्य, ग्राम मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है ग्राम का या गांव का। विकास मतलब विकास, प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप है यह। कृतवती, क्री धातु है, अक्त्वतु प्रत्यय है, स्त्रीलिंग का यह रूप है एक वचन में। तो इस तरह से इसका तात्पर्य होता है कि ये की तस्याह तद मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन स्त्रीलिंग का यह रूप है। तो तस्याह मतलब उसकी। वर्धमानम वृद्ध धातु सानच प्रत्यय का प्रयोग हुआ है यहाँ पर एक वचन में, तो इसका तात्पर्य होता है बढ़ते हुए। सत्रि और सानच प्रत्यय वर्तमान कालिक प्रत्यय हैं, अर्थात वर्तमान काल के अर्थ में इनका प्रयोग किया जाता है। यहाँ वर्धमानम यह जो शब्द देख रहे हैं इसमें वृद्ध धातु और सानच प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। प्रभावम प्रभाव, दृष्ट्वा देखकर, दृश्य धातु अक्त्वा प्रत्यय और इस तरह से इसका रूप बनता है दृष्ट्वा। अक्त्वा प्रत्यय का प्रयोग कर अर्थ में होता है, तो इस तरह से दृश्य मतलब होता है देखना, अक्त्वा मतलब कर अर्थ में। तो इस तरह से दृष्ट्वा का अर्थ हुआ देख कर। प्रतिवेशिनः पड़ोसी, बहुवचन का रूप है, प्रतिवेशी मतलब पड़ोसी होता है, यहां पर प्रयुक्त हुआ है प्रतिवेशिनः राज्यानि। कभी कभी यह प्रश्न पूछा जाता है प्रतिवेशिनः राज्यानि अस्मिन् पदे विशेषण विशेष्य पदम चिनुत, अर्थात विशेषण पद विशेषण पद कौन सा है और विशेष्य पद कौन सा है। तब यहाँ हम देखेंगे विशेषण किसको कहते हैं और विशेष्य किसको कहते हैं, ये आप भली भांति जानते हैं। विशेष्य उन पदों को कहा जाता है जिनकी विशेषता बताई जाती है और विशेषण उन पदों को कहा जाता है जिन शब्दों से किसी वस्तु या संज्ञा आदि का विशेषता बताई जाती है। तो यहाँ पर राज्यानि, यह क्या है? यह विशेष्य पद है। और प्रतिवेशिनः, ये क्या है? ये विशेष, विशेषण पद है। तो इस तरह से विशेषण विशेष से भी किसी पद में आपको पूछा जा सकता है। तो इसकी आपकी जानकारी, आपको इसकी जानकारियां होनी चाहिए। तस्याः क्षेत्रे आक्रमणं कृतवन्तः, उसके क्षेत्र में, क्षेत्र मतलब क्षेत्र में, क्षेत्र मूल शब्द है, सप्तमी विभक्ति, एक वचन का प्रयोग हुआ है, इसका तात्पर्य होता है क्षेत्र में। आक्रमणम, आक्रमण, कृतवन्तः, कृतवन्तः इसका मूल शब्द जो है कृ धातु है, अक्त्वत प्रत्यय है, बहुवचन का रूप है, कृतवन्तः किए। बिलासा स्वप्रयत्नेन, अपने प्रयत्न से, ग्रामस्य विकासः कृतवती, बिलासा अपने प्रयासों से गांव का विकास कर रही थी। तस्याः वर्धमानं प्रभावम, उसके बढ़ते हुए प्रभाव को देखकर प्रतिवेशिनः राज्यानि, पड़ोसी राज्यों के राजाओं के द्वारा या पड़ोसी राज्यों के द्वारा, या कहें कि प्रतिवे-, पड़ोसी राज्यों ने तस्या क्षेत्र, उसके क्षेत्र पर, बिलासा के क्षेत्र पर आक्रमणम कृतवन्तः, आक्रमण कर दिए। पड़ोसी राज्य जो थे वे एक नहीं मिलकर अनेक पड़ोसी राज्यों ने बिलासा के क्षेत्र पर आक्रमण कर दिया। तैः सह, तैः का मतलब होता है उसके द्वारा, उनके द्वारा, उन पड़ोसी राज्यों के द्वारा, तैः सह उन, उन पड़ोसी राज्यों के साथ बिलासा साहसेन युद्धम अकरोत्, बिलासा ने साहस पूर्वक युद्ध किया, अर्थात पराक्रम पूर्वक युद्ध किया, पीठ दिखाकर नहीं भागी, मैदान से वह नहीं भागी। पड़ोसी राज्यों ने जब उनके राज्य पर आक्रमण किया तब वह उसका मुंह तोड़ जवाब देने लगी। सा वह राज्य रक्षा कुर्वती, वह राज्य की रक्षा करती हुई वीर गतिम प्राप्त होती, वीर गति को प्राप्त हुई। क्योंकि यदि कोई राजा या कोई वीर या कोई सैनिक यदि आमने सामने की लड़ाई करता तब बात अलग होती, लेकिन पड़ोसी राज्यों ने मिलकर बिलासा के क्षेत्र पर आक्रमण किया था। ऐसे में बहुत से योद्धाओं के साथ किसी एक योद्धा का युद्ध किया जाना ये असंभव प्रतीत होता है। यहाँ विजय प्राप्त हो भी सकती है, लेकिन इसकी संभावनाएं कम होती हैं। आप सभी जानते हैं महाभारत में एक घटना हुई, अभिमन्यु, जिसको अनेक योद्धाओं के द्वारा घेर कर मारा गया था। तो इसी तरह से बिलासा के ऊपर भी पड़ोसी राज्यों के द्वारा मिलकर युद्ध किया गया। तो उस युद्ध में जिस तरह से अभिमन्यु वीरगति को प्राप्त हुआ था, उसी तरह से बिलासा भी अनेक राज्यों के राजाओं के द्वारा आक्रमण किए जाने पर उनके साथ संघर्ष करते हुए वीर गति को प्राप्त हुई। राज्ञः कल्याण सायन, राजा कल्याण साय के द्वारा मत्स्याखेटका नाम निवास स्थलम, अर्थात मछलियों का शिकार करने वाले या मछली पकड़ने वाले लोगों के निवास स्थल बिलासा या मछली पकड़ने वाले लोगों के निवास स्थल को बिलासा या सम्मानार्थम, बिलासा के सम्मान के लिए बिलासापुरम इति नामना प्रथितम, अर्थात उस क्षेत्र को, किस क्षेत्र को, जिस क्षेत्र में मछली पकड़ने वाले लोग हुआ करते थे, उस क्षेत्र को बिलासा के सम्मान में उस क्षेत्र का नाम बिलासापुर नामना प्रथितम नाम रख दिया। इस तरह से वह क्षेत्र जो है बिलासापुर के नाम से जाना जाने लगा। इस तरह से बाद में वही बिलासापुर बिलासपुर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो इस तरह से हम देखते हैं इस पाठ में बिलासपुर, यह जो छत्तीसगढ़ का एक प्रमुख नगर है, उसका नामकरण किस प्रकार हुआ, इसके नाम के औचित्य को हमने, हम इस पाठ के माध्यम से समझ पा रहे हैं। वर्तमाने, वर्तमान काल में, आज के समय में इदम बिलासपुरम, यह बिलासपुर के नाम से जाना जाता है और यह छत्तीसगढ़ से न्यायधानी अस्ति, छत्तीसगढ़ की न्यायधानी है, अर्थात हमारा प्रदेश छत्तीसगढ़, इसकी यह न्यायधानी है, अर्थात यहाँ का जो उच्च न्यायालय है वह बिलासपुर में स्थित है, इसलिए बिलासपुर को छत्तीसगढ़ की न्यायधानी भी कहा जाता है।